Hello friends, आज हम इस वीडियो में बताएंगे फ़ोटो को clean kaise Karte hai और photo Ka background change करके full photo kaise बनाते हैं। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम अपने Photoshop को यहाँ से क्लिक करके ओपन कर लेते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं मेरा Photoshop ओपन हो गया। Photoshop ओपन होने के बाद इसके बाद हम फ़ोटो को ओपन करेंगे। फ़ोटो को ओपन करने के लिए हम Photoshop को यहाँ से मिनिमाइज कर देंगे। मिनिमाइज करने के बाद इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं मेरे डेस्कटॉप पे एक फ़ोटो है। हम इस फ़ोटो को Photoshop में ओपन करेंगे। माउस का बटन दबाएंगे, उसके बाद Photoshop में इस तरह से लाएंगे। उसके बाद यहाँ ला के Photoshop में छोड़ देंगे। आप यहाँ देख सकते हैं हमारा फ़ोटो ओपन हो गया। फ़ोटो ओपन होने के बाद इसके बाद हम यहाँ क्लिक करके फ़ोटो को बड़ा कर लेते हैं। बड़ा करने के बाद इसके बाद हम फ़ोटो को जूम करेंगे। जूम करने के लिए हम अपने कीबोर्ड का कंट्रोल और स्पेस बटन दबा के, माउस का बटन दबा के इस तरह से फ़ोटो को जूम कर लेते हैं। जूम करने के बाद इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं मेरे फ़ोटो में लाइट कम है। तो लाइट बढ़ाने के लिए तो अपने आप अपने कीबोर्ड का कंट्रोल यम दबाएंगे। उसके बाद आप यहाँ से लाइट बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ से इसको हम लाइट बढ़ा लेते हैं। यहाँ से हल्का सा लाइट को हम बढ़ा लेते हैं। लाइट बढ़ाने के बाद इसके बाद हम यहाँ से ओके कर देंगे। ओके करने के बाद इसके बाद थोड़ा सा और फोटो को हम जूम कर लेते हैं। जूम करने के बाद इसके बाद हम फोटो को थोड़ा clean करेंगे। clean करने के लिए आपको देख लीजिए यहाँ ऊपर आपको यहाँ इमेज पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ एडजस्टमेंट पे, उसके बाद आपको यहाँ आना है सेलेक्टिव कलर पे, आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इसके बाद आपके सामने इस तरह से आएगा। उसके बाद अपने माउस का बटन दबा के यहाँ इस तरह से फ़ोटो के हिसाब यहाँ से थोड़ा सा बढ़ा लेना है। बढ़ाने के बाद इसके बाद आपको ऊपर यहाँ रेड पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ आपको ब्लैक पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस साइड राइट साइड आपको थोड़ा सा फ़ोटो के हिसाब यहाँ से यहाँ से भी थोड़ा सा बढ़ा लेना है। बढ़ाने के बाद इसके बाद आपको यहाँ से ओके कर देना है। ओके करने के बाद उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं हमारा फ़ोटो पहले किस तरह था, अब किस तरह से हो गया। उसके बाद हम फ़ोटो का कलर बैलेंस करेंगे। फ़ोटो का कलर बैलेंस करने के लिए हम अपने कीबोर्ड का कंट्रोल बी दबाएंगे। उसके बाद यहाँ से हम फ़ोटो का कलर बैलेंस कर ले कर लेते हैं। इस तरह से आप अपने फ़ोटो का थोड़ा यहाँ से कलर बैलेंस कर लेंगे। तो यहाँ से हम कलर बैलेंस कर लेते हैं फ़ोटो का थोड़ा सा।
Colour balance करने के बाद इसके बाद हम यहाँ से ओके कर देंगे। ओके करने के बाद इसके बाद हम ब्रश से फ़ोटो को साफ़ करेंगे। ब्रश से फ़ोटो को साफ़ करने के लिए आपको देख लीजिए इस वाले टूल को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद आप इसको कहीं गोरे चेहरे पे आपको देख लीजिए यहाँ इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इसके बाद आपको यहाँ से ब्रश ले लेना है। ब्रश लेने के बाद इसके बाद आपको यहाँ ऊपर जाना है, ओपेसिटी दिया, ओपेसिटी आपको यहाँ दस दस कर लेना है। उसका फ्लो आपको यहाँ से सौ कर लेना है। सौ करने के बाद इसके बाद थोड़ा सा हम फोटो को और जूम कर लेंगे। जूम करने के बाद इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं ब्रश के साइज को अपने कीबोर्ड के ब्रैकेट से छोटा बड़ा करके इस तरह से छोटा बड़ा कर लेंगे। इसके बाद आप अपने माउस का बटन दबा के इस तरह से फ़ोटो को क्लीन करेंगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं मेरा फ़ोटो किस तरह से क्लीन हो रहा है। इस तरह से आप अपने माउस का बटन दबा के फ़ोटो को क्लीन कर सकते हैं। तो हम फ़ोटो को थोड़ा क्लीन कर लेते हैं। अपने ब्रश को साइज को छोटा बड़ा करके इस तरह से फ़ोटो को क्लीन कर लेंगे। तो यहाँ से हम क्लीन कर लेते हैं फ़ोटो को। इस तरह से आप बहुत आसानी के साथ फ़ोटो को क्लीन कर सकते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं मेरा फ़ोटो क्लीन हो गया है। क्लीन करने के बाद इसके बाद हम फ़ोटो पे यहाँ थोड़ा है इसको हाथ को भी यहाँ क्लीन कर लेते हैं। इस, इस तरह से ब्रश के साइज को छोटा बड़ा करके माउस का बटन दबा के इस तरह से फ़ोटो को आप बहुत आसानी के साथ क्लीन कर सकते हैं। तो आप इसको हाथ को भी यहाँ से क्लीन कर लेते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं मेरा फ़ोटो क्लीन हो गया। क्लीन करने के बाद इसके बाद हम थोड़ा सा इसको लेबल करेंगे। लेबल करने के लिए हम अपने कीबोर्ड का कंट्रोल एल दबाएंगे। उसके बाद यहाँ से हम थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं। यहाँ से इस तरह से थोड़ा सा हल्का हल्का बढ़ा लेते हैं। बढ़ाने के बाद इसके बाद हम यहाँ से ओके कर देंगे। ओके करने के बाद इसके बाद थोड़ा हम फ़ोटो को जूम कर लेते हैं। जूम करने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं मुझे बाल को ब्लैक करना है। बाल को ब्लैक करने के लिए आपको देख लीजिए इस वाले टूल पे यहाँ माउस का राइट बटन क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ बर्न टूल को यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद थोड़ा सा हम फोटो को और जूम कर लेते हैं।
जूम करने के बाद इसके बाद जो ब्रश का साइज है अपने कीबोर्ड के ब्रैकेट से इसको भी छोटा बड़ा कर सकते हैं। यहाँ इसको बड़ा कर लेते हैं, उसके बाद इस तरह से माउस का बटन दबा के यहाँ से बाल को ब्लैक कर सकते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं बाल को ब्लैक कर लेते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं बाल किस तरह से ब्लैक हो रहा है। इस तरह से आप बाल को भी बहुत आसानी के साथ ब्लैक कर सकते हैं। तो यहाँ से हम बाल को ब्लैक कर लेते हैं छोटा करके इस तरह से। तो आप यहाँ देख सकते हैं ब्रश के साइज को छोटा करके इस तरह से आप बाल को भी ब्लैक कर सकते हैं। तो हम यहाँ से हल्का हल्का और बाल को ब्लैक कर लेते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं मेरा बाल ब्लैक हो गया। ब्लैक करने के बाद इसको थोड़ा सा हम फोटो को और जूम कर लेते हैं। जूम करने के बाद इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं इसको आईब्रो पे यहाँ से इसको भी ब्लैक कर सकते हैं। तो यहाँ से इसको भी हम ब्लैक कर लेते हैं इस तरह से। इसके बाद हम यहाँ इसको आँख को भी यहाँ छोटा करके इस तरह से ब्लैक कर लेते हैं। इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं हमारा फ़ोटो क्लीन हो गया। क्लीन करने के बाद इसके बाद हम फ़ोटो का बैकग्राउंड चेंज करेंगे। फ़ोटो का बैकग्राउंड चेंज करने के लिए हम पेन टूल का इस्तेमाल करेंगे। पेन टूल इस्तेमाल करने के लिए आपको देख लीजिए यहाँ से पेन टूल को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद आपको यहाँ ऊपर जाना है। आपका देख लीजिए इस पर क्लिक है तो आपको यहाँ इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद इसके बाद फ़ोटो पे आ जाएंगे। इसके बाद फ़ोटो को आपको जूम कर लेना है। यहाँ से अपने कीबोर्ड का कंट्रोल स्पेस बटन दबा के माउस का बटन दबा के इस तरह से फ़ोटो को आपको यहाँ से जूम कर लेना है। जूम करने के बाद इसके बाद माउस का बटन दबा के इस तरह से फ़ोटो को आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है। पेन टूल से इस तरह से फ़ोटो को आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है बैकग्राउंड काटने के लिए। तो यहाँ से हम फ़ोटो को इस तरह से सेलेक्ट कर लेते हैं। इस तरह से आपको फ़ोटो को जूम करके उसके बाद यहाँ से फ़ोटो को सेलेक्ट करना है। तो यहाँ से इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद हम वीडियो को थोड़ा फास्ट कर देते हैं। यहाँ इस तरह से आपको धीरे धीरे बहुत आसानी के साथ फ़ोटो को जूम करके इस तरह से आपको पेन टूल से आप फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेना है।
यहाँ आप देख सकते हैं इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं इस तरह से। इसके बाद जहाँ से आप शुरू किए थे वहाँ इसको लाके इस पर मिला देना है। मिलाने के बाद इसके बाद जूम माइनस कर लेंगे। जूम माइनस करने के बाद इसके बाद आप अपने कीबोर्ड का कंट्रोल के साथ इंटर बटन दबा देंगे। दबाने के बाद उसके बाद जूम कर लेंगे। जूम करने के बाद इसके बाद आपको देख लीजिए यहाँ ऊपर जाना है, लेयर पे क्लिक करना है, उसके बाद न्यू पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको नीचे आना है, यहाँ लेयर फॉर बैकग्राउंड पे इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको देख लीजिए यहाँ से ओके कर देना है। ओके करने के बाद उसके बाद डिलीट बटन दबाएंगे। आप यहाँ आप यहाँ देख सकते हैं मेरा फ़ोटो डिलीट हो रहा है। तो इसको इस तरह से प्रॉब्लम है तो इसको कंट्रोल जेड कर लेते हैं। जेड करने के बाद इसके बाद आप अपनी कीबोर्ड का कंट्रोल शिफ्ट आई दबाएंगे। दबाने के बाद इसके बाद आप डिलीट बटन दबा देंगे। आप यहाँ देख सकते हैं मेरा फ़ोटो का बैकग्राउंड रिमूव हो गया। रिमूव करने के बाद इसके बाद हम बैकग्राउंड को लाएंगे। बैकग्राउंड को लाने के लिए हम Photoshop को यहाँ से मिनिमाइज कर देते हैं। मिनिमाइज करने के बाद इसके बाद हम अपने कंप्यूटर में चले जाएंगे। यहाँ इस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ से हम, मेरा एक फाइल है, हम फाइल पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे इस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद हम यहाँ से एक कोई बैकग्राउंड ले लेंगे। तो यहाँ से हम इसको ले लेते हैं। उसके बाद माउस का बटन दबा के इस तरह से इसको Photoshop में लाएंगे, इसको छोड़ देंगे। आप यहाँ देख सकते हैं मेरा बैकग्राउंड आ गया। इसके बाद हम साइज़ बनाएंगे, किस साइज़ को आपको फ़ोटो चाहिए। तो हम साइज़ बनाने के लिए अपने कीबोर्ड का कंट्रोल एन दबाएंगे। उसके बाद आप यहाँ से साइज़ बना सकते हैं। तो यहाँ से हम फोर सिक्स का एक साइज़ ले लेते हैं। तो उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं फोर सिक्स है, तो यहाँ फोर सिक्स पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ से ओके कर देंगे। ओके करने के बाद इसके बाद हम इसको थोड़ा इधर कर देते हैं पकड़ के इस तरह से। उसके बाद हम बैकग्राउंड को इसको मूव करेंगे। मूव करने के लिए हम मूव टूल को यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद इस पर क्लिक करके इसे ला के छोड़ देंगे। इसके छोड़ने के बाद इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं सिलेक्शन, आप यहाँ देख सकते हैं सिलेक्शन एक फ़ोटो पे नहीं आ रहा है। तो आपको देख लीजिए यहाँ ऊपर जाना है। आपको देख लीजिए यहाँ इस पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर भी क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद इसके बाद यहाँ से बड़ा कर लेते हैं। उसके बाद यदि आपका बैकग्राउंड छोटा है तो आप इसको थोड़ा बड़ा कर सकते हैं। कीबोर्ड का शिफ्ट बटन दबा के इसको आप यहाँ से इस तरह से बैकग्राउंड को बड़ा कर सकते हैं। उसके बाद इंटर बटन दबा देंगे।
इसके बाद हम फ़ोटो को इस पर बैकग्राउंड पे लाएंगे। तो लाने के लिए आप अपने कीबोर्ड का तीन बार यह प्रेस करेंगे। करने के बाद इसके बाद यहाँ से इसको मिनिमाइज कर देते हैं। इसके बाद इस फोटो पे क्लिक करके इस पे ला के यहाँ छोड़ देंगे। उसके बाद यहाँ से क्लिक करके हम बड़ा कर लेते हैं। बड़ा करने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं फ़ोटो बड़ा है तो इसको हम जूम माइनस कर लेंगे। जूम माइनस कर लेंगे। जूम माइनस करने के बाद इसके बाद यहाँ से आप आएंगे। उसके बाद आप अपने कीबोर्ड का शिफ्ट बटन दबा के, माउस का बटन दबा के इस तरह से फ़ोटो को यहाँ से छोटा कर लेना है। उसके बाद इंटर बटन दबा देना है। उसके बाद हम थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। उसके बाद इस फ़ोटो को आप यहाँ से इस तरह से पकड़ के यहाँ से इसको आप एडजस्ट कर लेंगे इसको। तो यहाँ से इसको हम एडजस्ट कर लेते हैं। यहाँ इसको थोड़ा सा चेस्ट थोड़ा सा और बढ़ा देते हैं फ़ोटो को यहाँ से। इस तरह से फ़ोटो को यहाँ से आप एडजस्ट कर लेंगे। तो आप अपने कीबोर्ड का एरो की से भी इसको आप इधर उधर इसको कर लेंगे। तो यहाँ से इसको एडजस्ट कर लेते हैं। उसके बाद इंटर बटन दबा देंगे। आप यहाँ देख सकते हैं मेरा फ़ोटो एडजस्ट हो गया। इसके बाद हम फ़ोटो को यहाँ थोड़ा जूम कर लेते हैं। जूम करने के बाद हम थोड़ा यहाँ इसको ग्रास को यहाँ थोड़ा इसको चढ़ाएंगे। ग्रास को चढ़ाने के लिए आपको देख लीजिए ऊपर यहाँ लेयर पे क्लिक कर देना है। उसके बाद नीचे आना है आपको ऐड लेयर मास्क पे यहाँ इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद उसके बाद आपको ब्रश ले लेना है। तो आप अपने कीबोर्ड का बी बी प्रेस करेंगे, ब्रश सेलेक्ट हो जाएगा। सेलेक्ट करने के बाद उसके बाद आपको यहाँ ऊपर जाना है, ओपेसिटी, आपको ओपेसिटी यहाँ से तीस कर लेना है, तीस कर लेना है। उसके बाद इंटर बटन दबा देना है। उसके बाद आपको यहाँ नीचे आना है। उसके बाद ब्रश के साइज को छोटा बड़ा करके इस तरह से हल्का हल्का माउस का बटन दबा के इस तरह से आपको ग्रास को यहाँ से हल्का हल्का चढ़ा लेना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं मेरा फोटो किस तरह से हो रहा है। इस तरह से माउस का बटन दबा के इस तरह से आपको ग्रास को यहाँ से चढ़ा सकते हैं। यदि ये ज़्यादा हो जाता है तो आप इसको रिमूव भी कर सकते हैं। आप अपने कीबोर्ड का एक्स बटन दबाएंगे, इस तरह से हल्का हल्का ग्रास को रिमूव भी कर सकते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं रिमूव भी हो रहा है। इस तरह से आपको यहाँ से अच्छे से कर लेना है। इसके बाद यहाँ से जूम माइनस कर लेना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं मेरा फ़ोटो बन के रेडी हो गया है। इस तरह से आप बहुत आसानी के साथ Photoshop me full photo बना सकते हैं। तो हम फ़ोटो को सेव कर लेते हैं। सेव करने के लिए हम अपने कीबोर्ड का कंट्रोल यस बटन दबाएंगे। उसके बाद हम फ़ोटो को डेस्कटॉप पे सेव कर लेते हैं। डेस्कटॉप पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ नीचे आना है, इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ से जेपीजी पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ सेव पे क्लिक कर देना है।
उसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। ओके करने के बाद इसके बाद हम Photoshop को यहाँ से मिनिमाइज कर देते हैं। इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं मेरा डेस्कटॉप पे फ़ोटो सेव हो गया है। तो हम फ़ोटो को क्लिक करके ओपन कर लेते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं मेरा फ़ोटो बन के रेडी हो गया। इस तरह से आप बहुत आसानी के साथ Photoshop में फ़ोटो को बना सकते हैं, full photo. यदि वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए।